मंडी संसदीय सीट से कांग्रेस प्रत्याशी के नाम के ऐलान पर नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का भी बयान आया। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि कभी वीरभद्र सिंह का दौर था तो मंडी सीट पर उन्होंने कई बार जीत दर्ज की, लेकिन अब वो दौर समाप्त हो चुका है। अब नए दौर की शुरुआत हुई है। भारतीय जनता पार्टी मुद्दों पर चुनाव लड़ेगी और जीतेगी। जब कांग्रेस के प्रत्याशी और नेता जनता के बीच जाएंगे तो लोग उनके उनसे सवाल पूछेंगे और ऐसे में उनका जवाब देना मुश्किल हो जाएगा।
कांग्रेस पार्टी ने जो प्रत्याशी घोषित किए हैं, अभी चार में से दो ही किए हैं और हमारे पहले ही चारों सीटों पर प्रत्याशी घोषित होकर के काम में जुट गए हैं और हमारे लिए कोई हैरानी की बात नहीं है। लेकिन विचित्र परिस्थिति है कि जग हंसाई कांग्रेस पार्टी ने खासतौर से मंडी के सीट के टिकट के विषय को लेकर के की है। जो सीटिंग मेंबर पार्लियामेंट है वो कहती हैं कि चुनाव लड़ने का माहौल नहीं है, काम नहीं लोगों के हुए, विधायकों के काम नहीं हुए, सांसद निधि से ही चुनाव नहीं लड़ा जा सकता है और उनका टिकट जो है वो बदल करके उनके बेटे को दिए गए जो Himachal प्रदेश में मंत्री हैं, और जो मंत्री हैं वो अपने मंत्रिमंडल से त्याग पत्र दिए हैं कि हमारी जलालत हो रही है, सुनी नहीं जाती है और मानी नहीं जाती है। मेरे पिताजी के लिए शिमला की रिज के मैदान में दो गज ज़मीन मांगी, वो नहीं मिली, हमने वहाँ पर उनकी मूर्ति लगानी थी। और उसके अलावा पूरे पंद्रह महीने के सरकार के खिलाफ जो माहौल है, उन सारे मुद्दों को जब हम उठाएंगे तो प्रत्याशी कोई भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता है।